नमस्कार, बहुत स्वागत है आपका। आप देख रहे हैं Grand Dharma Sanmarg. मकर संक्रांति की आप सभी दर्शकों को ढेर सारी शुभकामनाएँ। मकर संक्रांति का त्योहार के दिन दान करने का, स्नान करने का विशेष महत्व है, लेकिन इस दिन विशेष प्रयोग भी किए जाते हैं। तो आज हम आपको एक रुपये का कॉइन का प्रयोग बताएँगे कि ये सिक्का कहाँ रख दें और कैसे आपका जीवन बदलेगा। देखिए, माना जाता है कि मकर संक्रांति के दिन सूर्य उत्तरायण होते हैं और यहाँ से तमाम शुभ कार्य शुरू हो जाते हैं। इस बार 14 जनवरी गुरुवार के दिन मकर संक्रांति मनाई जा रही है। ऐसा माना जाता है कि मकर संक्रांति के दिन किया गया दान इस जन्म के साथ साथ अगले जन्म में करोड़ों गुना होकर मिलता है, इसीलिए इस दिन विशेष दान किए जाते हैं। तो तमाम राशि को अपने ग्रहों को ठीक करने के लिए भी दान करना चाहिए। कुछ वस्तु ऐसे हैं जो कॉमन होते हैं, वो सबको दान करना चाहिए, लेकिन कुछ ऐसी वस्तुएँ हैं अगर राशि के अनुसार आप दान करें तो आपके ग्रहों की पीड़ाएँ शांत होगी और पूरा साल आपका बेहतर बीतेगा। तो चलिए शुरुआत करते हैं। पहले जानते हैं मेष राशि वालों के बारे में। सिक्के के बारे में हम भी आपको बताएँगे, थोड़ा सा इंतजार। मेष वालों, मकर संक्रांति के दिन आप तिल और गुड़ का दान करें। इससे जीवन में आपको तरक्की मिलेगी और सफलता भी मिलेगी। संतान की तरफ से आप, यानी उनके तरफ से आपका भाग्योदय होगा या फिर आपका सर ऊंचा करेंगे संतान। अगर कोई ना मिले दान लेने के लिए तो गाय को गुड़ जरूर खिलाएं। पास के मंदिर में भी आप रख सकते हैं। जो वृषभ वाले हैं उनके लिए मकर संक्रांति के दिन ऊनी कपड़े, सफ़ेद तिल का दान करना अच्छा रहेगा। कार्यों में जो अस्थिरता है वो समाप्त होगी। आप जो योजनाएं बना रहे हैं आगे बढ़ने की, वो सफलता देगी। और इस दिन आप चाहें तो गाय को अपने हाथों से चावल और दूध खिला सकते हैं। आपके तमाम कार्य बनने लगेंगे। जो मिथुन वाले हैं उनको मकर संक्रांति के दिन मूंग की दाल की खिचड़ी और तिल, याद रखिए मूंग से बनी हुई दाल की खिचड़ी और तिल का दान करना चाहिए। या आपको दान ना कर सकें तो गाय को हरा चारा अपने हाथ से खिला दें। धन लाभ के योग बनने लगेंगे, क्योंकि आपके लिए बुध देव को मनाना बहुत ज़रूरी है। जो कर्क वाले हैं उनके लिए मकर संक्रांति के दिन तिल, सफ़ेद ऊन या ऊनी कपड़े का दान करें। घर में प्रेम बढ़ेगा, सुख शांति आएगी। अगर कोई दान लेने वाला ना मिले तो गाय को चावल में भात जिसको कहते हैं, इसमें थोड़ा सा दूध और चीनी मिलाकर दूध भात चीनी हल्का सा खिला दें। ऐसा करने से आपका जो मानसिक उथल-पुथल है वो शांत हो जाएगा। सिंह वालों, मकर संक्रांति के दिन आपको कंबल, गुड़, लाल वस्त्र का दान करना अच्छा रहेगा, क्योंकि वैसे भी इस समय आपके लग्न, जो आपके लग्न के स्वामी हैं सूर्यदेव, शनिदेव के साथ हैं, साथ में देवगुरु, बुधदेव और चंद्रमा है, तो यहाँ पर ये दान करने से आपको लाभ होगा। जो कन्या वाले हैं उनको संक्रांति के दिन तिल, कंबल, कंबल आप हरा या गुलाबी रंग का लें तो अच्छा होगा, काले उड़द की दाल या खिचड़ी, कोई भी एक चीज़ का दान करें तो आकस्मिक धन लाभ होगा। आप अगर कोई दान लेने वाला ना मिले तो गाय को हरा चारा या हरी मूंग खिलाइए, इससे भी आपको राहत मिलेगी। जो तुला वाले हैं, मकर संक्रांति के दिन चावल, चीनी, सफ़ेद तिल, तेल और राई का दान आप कर सकते हैं। राई यानी सरसों। आपके व्यापार में तरक्की होगी, धन आने के नए स्रोत खुलेंगे और इस दिन आप अगर कोई ना मिले दान लेने वाला तो गाय को भात यानी चावल पका हुआ जरूर खिलाएं। जो वृश्चिक वाले हैं, मकर संक्रांति के दिन गुड़, लाल कपड़ा या खिचड़ी या तिल या कंबल, कोई भी एक वस्तु दान जरूर करें। मन आपका शांत रहेगा, धन लाभ होगा, यश की प्राप्ति होगी। अगर कोई दान लेने वाला ना मिले तो गाय को गुड़ खिला दें, आपके लिए सर्वश्रेष्ठ होगा। जो धनु वाले हैं, मकर संक्रांति पर काला तिल, गुड़ और चने की दाल का दान करें। जीवन में मनचाही सफलता मिलेगी, ऐश्वर्य की प्राप्ति होगी। और इस दिन अगर कोई दान लेने वाला ना मिले तो गाय को भीगा हुआ यानी भिगोया हुआ चने की दाल या फिर दो केला ही खिला दे। इससे संतान का सुख प्राप्त होने में भी आसानी होगी। जो मकर वाले हैं, क्योंकि मकर राशि में यानी आपके लग्न में पांच ग्रह एक साथ हैं, तो सूर्यदेव की कृपा और ज़्यादा बनी रहे, इसके लिए आप इस दिन सरसों का तेल, उड़द की खिचड़ी का दान ज़रूर करें। वैसे आप काला तिल का भी दान कर सकते हैं। शत्रु विरोधी परास्त रहेंगे, मान सम्मान बढ़ेगा। और आप अगर चाहें, अगर कोई दान लेने वाला ना मिले तो गाय को उड़द की खिचड़ी या भीगा हुआ उड़द का दाल खिला सकते हैं। जो कुंभ वाले हैं, इनको मकर संक्रांति के दिन काले तिल, उड़द की खिचड़ी या फिर सरसों का तेल का दान करें। मुकदमे में सफलता मिलेगी, सरकारी क्षेत्रों में सफलता मिलेगी, आपका कॉन्फिडेंस बढ़ेगा। और कुंभ वालों, मकर संक्रांति के दिन अगर कोई लेने वाला ना मिले दान तो गाय को उड़द की खिचड़ी खिलाएँ या उड़द की दाल खिलाएँ। जो मीन वाले हैं, मकर संक्रांति के दिन आप तिल काला वाला, गुड़ या फिर काला कंबल का दान करें। आपके सुखों में वृद्धि होगी, आपका मान सम्मान बढ़ेगा, सरकारी नौकरी की प्राप्ति होने में आसानी होगी। और इस दिन अगर आप कोई दान लेने वाला ना मिले तो गाय को भीगे हुए चने की दाल या फिर रोटी पर थोड़ा सा गुड़ रखकर खिलाएँ। इससे नौकरी प्राप्त करने में आसानी होगी। अब जानते हैं इस सिक्के का क्या करें, आखिर ये सिक्का कहाँ दान करें। सबसे पहली बात तो मकर संक्रांति के दिन आप इस बार चूँकि बहुत ही खूबसूरत सा योग बन रहा है, इसलिए थोड़ा सा चावल आप मान लेते हैं आप तमाम दान नहीं कर पा रहे हैं तो सिंपल तरीके से एक प्रयोग कर सकते हैं, बाकी दान आप नहीं भी करेंगे तो भी चलेगा। थोड़ा सा चावल ले लें, कम से कम इतना कि एक व्यक्ति भरपेट भोजन कर ले। उस पर थोड़ा सा काली उड़द की दाल, याद रखिए काली उड़द ले आइए, उसको घर में ही दरदरा कर लें और वो दाल जिसमें कवर लगा हुआ हो उड़द में, और सिक्का, सिक्का यानी एक रुपया, ग्यारह रुपया, एक सौ एक रुपया, इक्कीस रुपया, आपको जो इच्छा हो, ये वाला जो सिक्का होगा वो नोट नहीं होंगे, सिर्फ सिक्का होगा, उस पर रख दें, अपने हाथों से छुएं उसको और फिर किसी गरीब व्यक्ति को दान कर दें या पास के किसी मंदिर में रखा है। ये दान महादान है और पूरा साल आपका बेहतर बीतेगा। फिलहाल आपसे विदा लेंगे। हर हर महादेव।